अल्कीन के स्ट्रक्चर के अंदर हम लोगों ने सिग्मा बॉन्ड कैसे बनते हैं वो समझ लिए थे। अब मैं सबका सब वापस नहीं लिखूँगा, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहा हूं। मैंने यहाँ पर कार्बन एटम लिया था, बराबर। कार्बन एटम की ये सिग्मा ऑर्बिटल और कार्बन, सॉरी, ये टू पी ऑर्बिटल और दूसरे कार्बन एटम की ये टू पी ऑर्बिटल जो है वो ओवरलैप होकर के यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड बना रही थी। उसके बाद यहाँ पर जो कार्बन एटम है उसके पास एक और पी ऑर्बिटल इस तरीके से और दूसरी पी ऑर्बिटल इस तरीके से खाली है। इसके पास भी दो पी ऑर्बिटल इस तरीके से खाली है। उसके अंदर हाइड्रोजन की स्फीयरिकल वन एस ऑर्बिटल जो है वो ओवरलैप कर जाती है, बराबर ना। तो क्या होता है, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन्स है, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन्स है, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन्स है और यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो ये क्या, क्या स्ट्रक्चर बन गया बच्चों, ध्यान से समझना। हाँ, अब मैं इसको नॉर्मल स्ट्रक्चर में दिखा रहा हूँ। ये कार्बन और कार्बन के बीच में सिग्मा बॉन्ड बन गया, ये कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में सिग्मा बॉन्ड बन गया, ये कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में सिग्मा बॉन्ड बन गया, ये कार्बन हाइड्रोजन के बीच में सिग्मा बॉन्ड और ये कार्बन हाइड्रोजन के बीच में सिग्मा बॉन्ड। चलो अब, अब समझना बच्चों, दोनों ही कार्बन एटम के पास अभी भी पी ऑर्बिटल जो है वो खाली है, एक पी ऑर्बिटल खाली है बच्चों इस कार्बन के पास, जिसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन पड़ा हुआ है और वो अभी भी बॉन्ड में टेक पार्ट नहीं कर रहा है। तो अब साइडवेज ओवरलैप अंडरगो करेगी ये पी ऑर्बिटल और ये पी ऑर्बिटल, आइधर ऊपर और नीचे दोनों जगह पे नहीं, साइडवेज ओवरलैप अंडरगो करके पाई बॉन्ड बनाती है। साइडवेज ओवरलैप अंडरगो करके क्या बना देती है बच्चों, पाई बॉन्ड, ठीक है। तो कहने का मतलब अगर मैं इथीन की बात करूं, इथीन की, तो इथीन के अंदर कितने सिग्मा बॉन्ड है और कितने पाई बॉन्ड है, कम ऑन बच्चों, कम ऑन, इथीन के अंदर कितने सिग्मा बॉन्ड है और कितने पाई बॉन्ड है वो बताओ, चैट बॉक्स में लिख सकते हो, नो इश्यूज।
पाँच और वन, चलो डन, ठीक है। कैसे? वन टू थ्री फोर, ये चार सिग्मा है, उसमें कोई डाउट नहीं। अब कार्बन और कार्बन के बीच में बच्चों एक डबल बॉन्ड है ना, तो याद रखो जब भी मल्टीपल बॉन्ड होगा ना तो एक सिग्मा होगा, बाकी के सब पाई होंगे। तो यहाँ पे एक सिग्मा हो गया तो सिग्मा का टोटल वैल्यू क्या आ गया, पाँच, और एक वैल्यू जो है वो पाई बॉन्ड का आ गया। क्लियर है? तो ये इथीन का स्ट्रक्चर हुआ बच्चों। बुक में आप लोगों को कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड एंथैल्पी और बॉन्ड लेंथ दी गई है, आपको नहीं याद रखनी है। इथीन का स्ट्रक्चर पूछा जाए तो इतनी इंफॉर्मेशन काफी है, बराबर। चलो अब हम लोग आइसोमेरिज्म की बात करते हैं बच्चों। आइसोमेरिज्म जो इथीन के अंदर देखने को मिलती है, आइसोमेरिज्म, तो इथीन के अंदर की आइसोमेरिज्म देखनी है तो अब आप लोगों को आइसोमेरिज्म की डेफिनेशन देने की कोई जरूरत नहीं है, बरोबर। कि आइसोमेरिज्म मतलब कि the compounds having same molecular formula but different structures are isomers and the phenomenon is isomerism. तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट कंपाउंड्स लिख रहा हूं, आप उसको आइडेंटिफाई करना कि ये कौन से टाइप की आइसोमेरिज्म है। इसको मैं बोल रहा हूं वन। बच्चों वन और टू कौन से टाइप की आइसोमेरिज्म है, कौन बताएगा? चलो चैट बॉक्स में लिखो। मैंने यहाँ पे तीन प्रोडक्ट्स लिखे हैं। वन और टू कौन से टाइप की आइसोमेरिज्म है? स्ट्रक्चरल नहीं, हाँ स्ट्रक्चरल तो है, डन, वो आप बोल सकते हो, लेकिन स्ट्रक्चरल में भी बहुत सारे टाइप हैं। पोजीशन है, चेन है, फंक्शनल ग्रुप है, बराबर। कौन सा है इसमें से? मेटामेरिज्म है, उसमें कौन सी? हाँ डन। तो देखो बच्चों, हितेश आंसर सही दे रहा है, ये पोजीशन आइसोमेरिज्म है। पोजीशन आइसोमेरिज्म, अल्कीन्स जो है वो दो टाइप की आइसोमेरिज्म दिखाते हैं, एक है पोजीशन और दूसरा अभी आप लोगों को पता चलेगा। वन और थ्री कौन से टाइप के हैं बच्चों, कौन बताएगा?
वन और थ्री कौन से टाइप का आइसोमेरिज्म है? कम ऑन लिखो। वेरी नाइस हितेश डन ये चेन आइसोमेरिज्म है। बहुत सिंपल है बच्चों वन और टू को ध्यान से देखो, आपको डबल बॉन्ड की पोजीशन घूमी हुई दिखाई देगी। यहाँ पे डबल बॉन्ड वन टू मतलब कि वन के बीच में, डबल बॉन्ड टू थ्री मतलब कि टू के ऊपर है, ऊपर वन के ऊपर, इधर टू के ऊपर, बाकी का सब सेम, तो ये पोजीशन आइसोमेरिज्म हुआ ना। चलो वन और थ्री देखो, वन में पेरेंट चेन तीन कार्बन की, सॉरी थ्री में पेरेंट चेन तीन कार्बन की और वन में पेरेंट चेन चार कार्बन की। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बिल्कुल सेम, चेंज क्या है? खाली और खाली पेरेंट चेन के अंदर। चेंज किसमें है? पेरेंट चेन के अंदर। तो वन और थ्री जो है वो एक दूसरे के चेन आइसोमर्स हुए। अगर आपको और भी अच्छे से समझना है तो वन के अंदर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सोचो क्या होगा। सी फोर अल्कीन है मतलब देखे बिना एच एट लिखूं, इसमें भी अल्कीन है देखे बिना एच एट लिखूं, इसमें भी अल्कीन है देखे बिना एच एट लिखूं। तो वन और थ्री को कंपेयर करो, दोनों के मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, लेकिन दोनों के अंदर चेन की लेंथ अलग अलग है, इसलिए वन और थ्री चेन आइसोमर्स हुए। चलो वन और टू, वन और टू मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, लेकिन पोजीशन ऑफ डबल बॉन्ड जो है वो डिफरेंट है, इसीलिए वन और टू जो है वो आपके कौन से टाइप के आइसोमर्स हो गए, तो वो आपके पोजीशन आइसोमर्स हो गए। I hope आपको चीजें क्लियर हुई होंगी बच्चों। ये आइसोमेरिज्म हमने जो देखा वो जियोमेट्रिकल आइसोमेरिज्म है। ये जो आइसोमेरिज्म है वो जियोमेट्रिकल आइसोमेरिज्म है, बराबर ना। अब जियोमेट्रिकल आइसोमेरिज्म के अंदर इन कंपाउंड्स में एक स्पेशल टाइप ऑफ आइसोमेरिज्म भी देखने को मिलता है जो इनके बीच के रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन की वजह से आता है। चलो वो समझते हैं। जियोमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, तो alkenes shows special kind of isomerism known as geometrical, अरे sorry, known as cis and trans.
पहले समझ लो बच्चों सीस और ट्रांस आता क्यों है, फिर हम देखेंगे कि सिस ट्रांस में होता क्या है, बराबर। अब देखो बच्चों, ये कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, तो यहाँ पर इस सिंगल बॉन्ड को ऐसे समझना, ये मेरा जो पेन है ना वो कार्बन और कार्बन का सिंगल बॉन्ड है। एक मिनट, यहाँ पर कार्बन और कार्बन के सिंगल बॉन्ड के फॉर्म में मैं इस पेन को दिखा रहा हूँ, समझना, ध्यान से समझना। अब यहाँ पर इस पेन को मैं फ्रीली रोटेट कर सकता हूँ, बराबर ना, फ्रीली ऐसे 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 मैं इस पेन को रोटेट कर सकता हूँ, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं इधर एक पाई बॉन्ड बना देता हूँ। हाँ? पाई बॉन्ड आपको पता है कि साइडवेज ओवरलैप से बनता है। पेन के ऊपर इस तरीके का पाई बॉन्ड बना दिया, इस तरीके का। अब मैं इस पेन को ऐसे रोटेट करने जाऊँगा तो क्या होगा, ऊपर वाला पाई बॉन्ड टूट जाएगा। बोलो, रोटेट करूँगा तो रोटेशन हो पाएगा? The answer is no. अगर मैं इसको रोटेट करने गया तो ऊपर वाला पाई बॉन्ड जो है वो टूट जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अल्कीन्स के अंदर रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन होता है, रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन। वापस समझना, सिंगल बॉन्ड है तो आराम से घुमा सकता हूँ, आराम से, नो इश्यूज। लेकिन अगर मल्टीपल बॉन्ड है, जैसे इधर से साइडवेज ओवरलैप होकर के डबल बॉन्ड बन गया, तो इस डबल बॉन्ड को मैं ऐसे करूँगा, रोटेट करने जाऊँगा तो टूट जाएगा। डबल बॉन्ड को अगर मैंने ऐसे ऐसे करने, ट्राई किया रोटेट करने का तो टूट जाएगा। कहने का मतलब अल्कीन्स के अंदर रोटेशन रिस्ट्रिक्टेड होता है। बोलो बच्चों, रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन का कंसेप्ट समझ में आया सबको? चैट बॉक्स में लिखो। चलो डन, ओके। अब here in alkenes we have restricted rotation, means carbon carbon double bond cannot be freely rotated. उसको हम लोग फ्रीली, फ्रीली रोटेट नहीं कर सकते। As a result of which, as a result of which special isomerism, special isomerism arises known as geometrical isomerism.
इसकी वजह से स्पेशल टाइप का आइसोमेरिज्म अराइज होता है जिसको ज्योमेट्रिकल बोलते हैं। समझना बच्चों, अरे वापस से ज्योमेट्रिकल लिखा मैंने, आई एम सॉरी बच्चों, cis and trans, sorry cis and trans. चलो समझते हैं, ये बहुत आसान है। कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड मैंने ड्रॉ कर दिया। अब इसके साथ मैं कोई ग्रुप्स लगा रहा हूं, दो ग्रुप्स हैं ए और बी। तो यहाँ पर ए और ए को मैंने इस तरीके से रखा, थोड़ा सा स्पेस ले लेता हूं क्योंकि बीच में लिखने में प्रॉब्लम होगी नहीं तो मुझे। यहाँ पर मैंने कार्बन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड लगाया, यहाँ पर कार्बन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड। अच्छा, अब मैं दो ग्रुप्स ले रहा हूं, कोई भी ए और बी। ए ग्रुप को मैं ब्लैक पेन से दिखा रहा हूं और बी ग्रुप को मैं यहाँ पर पिंक पेन से दिखा रहा हूं। तो आप लोगों को कोई सिमिलैरिटी दिख रही है इस वाले में? इसके अंदर आपको ध्यान से देखो तो पता चलेगा कि ए और ए एडजेसेंट है, बाजू बाजू में। यहाँ पर बी और बी भी एडजेसेंट है, तो ऐसे आइसोमर को हम लोग सिस आइसोमर बोलते हैं। सिस माने एडजेसेंट, ठीक है। इसमें आप देखोगे तो दोनों जो ग्रुप्स हैं वो एक दूसरे के ऑपोजिट है, वो एक दूसरे के ऑपोजिट है, बराबर ना। तो ऐसे आइसोमर्स को यहाँ पर ये भी एक दूसरे का ऑपोजिट है, देखो। तो ऐसे आइसोमर्स को हम लोग क्या बोलते हैं? Trans isomer. ऐसे आइसोमर्स को हम लोग बोलते हैं ट्रांस आइसोमर। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि सीस और ट्रांस आइसोमर क्या होता है। सीस मतलब कि डबल बॉन्ड से कनेक्टेड ग्रुप्स, डबल बॉन्ड से कनेक्टेड ग्रुप्स एडजेसेंट। ट्रांस मतलब डबल बॉन्ड से कनेक्टेड ग्रुप्स ऑपोजिट, ठीक है। अब सिस और ट्रांस जो है वो कौन सी कंडीशंस में देखने को मिलती है वो समझ लो। कंडीशंस, पहला presence of double bond, double bond होना चाहिए, या कभी-कभी इसको ऐसे भी लिखते हैं कि रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन होना चाहिए, बात एक ही एक ही है। डबल बॉन्ड होगा तो ही आप सिस और ट्रांस के बारे में सोच सकते हो, नहीं तो नहीं। दूसरा, groups attached with particular carbon should be, particular carbon should be dissimilar.
should be dissimilar, मतलब वो सिमिलर नहीं होने चाहिए, वो सिमिलर नहीं होने चाहिए। चलो एक आध दो एग्जांपल कराता हूँ तो आपको क्लियर होगा ये चीज। यहाँ पर इस कंपाउंड के लिए अगर मैं आपको बोलूं कि लिखो कि सिस है कि ट्रांस, तो आप क्या बोलोगे? बोलो। लेफ्ट वाला कौन सा है और राइट वाला कौन सा है? बोलो। इसको वन देता हूँ, इसको टू देता हूँ आपकी कन्वीनियंस के लिए। वन नंबर कौन सा है? बोलो बोलो जल्दी।
दोनों ट्रांस।
दोनों के दोनों ट्रांस है, है ना? वेरी नाइस। ये भी ट्रांस है और ये भी ट्रांस है, बराबर ना? और अगर मुझे इसको सिस में कन्वर्ट करना हो तो, तो और कुछ नहीं करने का, इसको एडजेसेंट ले लेने का। चलो ये हो गया आपका सिस, बराबर, ये हो गया आपका सिस। चलो एक एग्जांपल ये। दूसरे एग्जांपल में मैं आपको दे रहा हूँ सी डबल बॉन्ड सी, यहाँ पर नाम लिखूं तो और ज्यादा क्लियर होगा, C two H five C C H three double bond C C H three C two H five. चलो तो ये कार्बन हो गया, ये कार्बन डबल बॉन्ड हो गया, इधर मैंने सी एच थ्री ग्रुप रखा और इधर मैंने सी टू एच फाइव मतलब कि इथाइल ग्रुप रखा। ये मैंने इस कार्बन की बात करी। अब उस वाले कार्बन के लिए मैं सी एच थ्री और सी टू एच फाइव को रखने के लिए दो पॉसिबिलिटी रख सकता हूं। पहले मैं दो सी एच थ्री ग्रुप सामने सामने आए ऐसे रखो, और दूसरे में दो सी एच थ्री ग्रुप एक दूसरे के एडजेसेंट आए ऐसे रखो। तो अब ये बताने की जरूरत नहीं है कि ये सिस होगा और ये जो है वो ट्रांस होगा, बराबर। अब मैं आप लोगों को एक कंपाउंड ऐसा दे रहा हूं जिसके अंदर सिस और ट्रांस आप लोगों को चेक करना है कि होगा कि नहीं। C H two double bond C B R two. चलो बच्चों, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, इधर दो हाइड्रोजन है और इधर ब्रोमीन है। बोलो बच्चों, क्या इसमें सिस और ट्रांस आइसोमेरिज्म देखने को मिलेगा? क्या इसके अंदर सिस और ट्रांस देखने को मिलेगा? कम ऑन, सोच के बताओ।
अरे यार थोड़ा तो सोचो, इसके अंदर हमेशा सीसी है ये, इसका ट्रांस पॉसिबल ही नहीं है। अब कुछ बच्चे मेरे को बोलेंगे सर ऐसा कर दो, अरे भैया ये तो आपने कंपाउंड का फॉर्मूला ही चेक कर दिया, चेंज कर दिया। ये इस कंपाउंड का फॉर्मूला फिर हो जाएगा B R H double bond C H B R, वो नहीं दिया है आपको, आपको C H two C B R two दिया है। आ रही बात समझ में? तो ये सेकेंड कंडीशन यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं हो रही। देखो पर्टिकुलर कार्बन के साथ डी सिमिलर ग्रुप्स होने चाहिए, यहाँ पर तो सिमिलर ग्रुप है, मतलब ये आपको सीस और ट्रांस आइसोमेरिज्म नहीं दिखा सकता है। चलो ठीक है, एक और कंपाउंड दे रहा हूं, बराबर चेक करो। C six H five C H double bond C H C H three, sorry sorry C H three C H double bond C H C H three. चलो बच्चों चेक करो क्या ये सीस ट्रांस दिखाएगा। इस कार्बन की मैंने बात करी, इसकी C H three C H, हाँ हितेश प्रजापति बोल रहा है यस, हाँ दिखाएगा, डन, हंड्रेड परसेंट दिखाएगा। अब ये जो आइसोमर मैंने ड्रॉ किया है वो आपका ट्रांस है, ये आइसोमर आपका सीस है, ठीक है, ये हो गया आपका सिस। चलो ठीक है, इतनी बात हो गई आपकी ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म के बारे में। अब हम लोग देखते हैं प्रिपरेशन। प्रिपरेशन पहली प्रिपरेशन है फ्रॉम अल्काइंस। आपको पता है कि अल्काइंस का मतलब होता है सी ट्रिपल बॉन्ड सी। तो हम लोग एक अल्काइन कंपाउंड ले रहे हैं। मैं पहले रिएक्शन लिखूंगा उसके बाद आपको समझाऊंगा। तो अल्काइन कंपाउंड्स के अंदर मैं ऐड कर रहा हूं हाइड्रोजन, कैटलिस्ट यहां पर यूज कर रहा हूं पैलेडाइज्ड कार्बन। इसके बारे में थोड़ा बाद में बताता हूं पैलेडाइज्ड कार्बन क्या होता है। तो यहां पर आपका क्या होगा, तो यहां से आपके दो हाइड्रोजन एटम आउट होंगे। एक हाइड्रोजन एटम इस कार्बन के साथ लगेगा, दूसरा हाइड्रोजन एटम इस कार्बन के साथ लगेगा, बराबर। याद रखो बच्चों कि जब आप कैटलिस्ट पैलेडियम कार्बन लोगे तब आपको हमेशा ही सिस आइसोमर ही मिलेगा। Always cis in case of palladium carbon. अब समझना यहाँ पर कैटलिस्ट जो है ना वो पैलेडियम है, तो फिर कार्बन का क्या रोल है, चलो वो समझते हैं। बहुत मस्त है हाँ ये देखो, ये कार्बन का बेड है और इसके ऊपर, इसके ऊपर हम लोग पैलेडियम को इस तरीके से बिछा देते हैं, तो ये पैलेडाइज कार्बन बन गया। अच्छा, अब बुक में आप लोगों को लिखा है कि this is deactivated with, this is deactivated with sulphur और क्विनोलिन, सल्फर क्विनोलिन। अब आप बोलोगे सर क्यों डीएक्टिवेट किया, कैटलिस्ट को क्यों डीएक्टिवेट किया? एक्चुअली कैटलिस्ट को डीएक्टिवेट नहीं किया है, हम लोगों ने इस कार्बन को डीएक्टिवेट किया है। तो इस कैटलिस्ट का नाम है palladized carbon partially deactivated with sulphur और क्विनोलिन। फिर आप बोलोगे सर क्यों डीएक्टिवेट किया? तो एक्चुअली यहाँ पर कार्बन को इसीलिए डीएक्टिवेट किया ताकि कार्बन रिएक्शन के अंदर टेक पार्ट नहीं करे। हमारा कैटलिस्ट पैलेडियम है, कार्बन तो सिर्फ सपोर्ट है। सोचो आपको पूरा का पूरा इतना पैलेडियम का ब्लॉक यूज करने का आएगा तो कितना महँगा पड़ जाएगा। इसीलिए कॉस्ट को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, पैलेडियम का एक ब्लॉक रखते हैं, सॉरी कार्बन का एक ब्लॉक रखते हैं और उसके ऊपर हल्का हल्का कोटिंग लगा देते हैं पैले, पैलेडियम मेटल का। हल्का हल्का कोटिंग क्या लगा देते हैं, पैलेडियम का। इस एग्जाम्पल को समझाने के लिए मैं आपको एक स्टील का एग्जाम्पल देता हूं। हमारा जो स्टील का वेसल होता है उसके ऊपर हम पतला सा कोटिंग करते हैं स्टील का। क्या पूरा वेसल बनाते हैं? The answer is no. क्यों? क्योंकि महँगा पड़ जाएगा वो। इसीलिए हम लोग कार्बन का यहाँ पर बेड ले, कार्बन का यहाँ पर सॉलिड सपोर्ट लेते हैं और उसके ऊपर पैलेडियम की एक पतली सी लेयर बना देते हैं। इस कैटलाइज को बोला जाता है पैलेडाइज कार्बन। इसका दूसरा नाम लिंडलर्स कैटलिस्ट भी है। इस कैटलिस्ट का दूसरा नाम है लिंडलर्स कैटलिस्ट, लिंडलर्स कैटलिस्ट। तो ये हो गया आपका अल्काइन, ये हो गया आपका अल्कीन। अब मैं स्टेटमेंट बोल रहा हूं, alkynes when reacted with hydrogen. अब बच्चों बताओ ये रिएक्शन रिडक्शन है कि हाइड्रोजिनेशन है या दोनों है? बताओ क्या ये रिएक्शन रिडक्शन है या हाइड्रोजिनेशन है? बताओ। अच्छा बच्चों को कंफ्यूजन है उसमें। देखो बच्चों दो टर्म्स है, रिडक्शन और हाइड्रोजिनेशन। याद रखो रिडक्शन के अंदर हाइड्रोजन सिंगल मॉलिक्यूल के ऊपर ऐड होता है, सिंगल मॉलिक्यूल के ऊपर। यहां पर ये सिंगल मॉलिक्यूल के ऊपर ऐड होता है, बराबर ना। हाइड्रोजिनेशन में मोर देन वन मॉलिक्यूल में ऐड होता है, मोर देन वन मॉलिक्यूल के अंदर ऐड होता है, मोर देन वन मॉलिक्यूल के अंदर, ठीक है, इस बात को याद रखना। तो यहाँ पर सिंगल मॉलिक्यूल के अंदर ऐड हो रहा है, इसका मतलब कि यहाँ पे रिडक्शन रिएक्शन, ठीक है। चलो ये रहने देता हूं, आप लोगों के काम में आएगा शायद से। चलो तो यहाँ पे when alkynes are reduced by hydrogen in the presence of palladized carbon partially deactivated with sulfur or quinoline gives you alkene. यहाँ पर ये क्या देता है, अल्कीन। ये रिएक्शन जो है वो एडिशन रिएक्शन है, ध्यान रखना। ये रिएक्शन जो है वो एडिशन रिएक्शन है, टू और मोर रिएक्टेंट्स ऐड होकर के एक सिंगल प्रोडक्ट बना रहे हैं। चलो यहाँ पर हमने देखा कि अगर कैटलिस्ट लिंडलर है तो ऑलवेज आपको सिस अल्कीन मिलेगा, ऑलवेज आपको सिस अल्कीन मिलेगा। लेकिन अगर यहीं पर ही आपको ट्रांस अल्कीन चाहिए तो, तो कोई बात नहीं, रिएक्टेंट ले लो, ठीक है। आपको यहाँ पर कैटलिस्ट चेंज करके करना पड़ेगा सोडियम लिक्विड अमोनिया। अब कुछ बोलेंगे कि सर हमको कैसे पता चलेगा कि इस रिएक्शन के अंदर ये कैटलिस्ट, इस रिएक्शन के अंदर ये कैटलिस्ट। तो देखो किसी भी रिएक्शन के अंदर जो कैटलिस्ट का चॉइस है वो एक्सपेरिमेंटली डिसाइड होता है। एक्सपेरिमेंटली, एक्सपेरिमेंट के बाद हमको पता चलता है कि किस रिएक्शन के अंदर कौन सा कैटलिस्ट जो है वो बहुत अच्छा काम कर रहा है। तो ये चीज आपको याद रखनी होगी। अगर मैंने सोडियम लिक्विड अमोनिया यूज किया तो आप लोगों का, तो आप लोगों का यहाँ पर जो अल्कीन मिलेगा वो ट्रांस नेचर का होगा। सिस चाहिए तो लिंडलर, ट्रांस चाहिए तो सोडियम लिक्विड अमोनिया, बरोबर। चलो तो ये हो गया आपका अल्कीन, ये हो गया आप लोगों का अल्काइन। चलो एक आध दो एग्जांपल ले लेते हैं। First is C H triple bond C H, यहाँ पर हाइड्रोजन। चलो बच्चों कैटलिस्ट रिएक्शन कंप्लीट करो फटाफट से, इन रिएक्शंस को कंप्लीट करो। मैं चार रिएक्शंस लिख रहा हूं टोटल।
चलो, तो यहाँ पर आप लोगों का कैटलिस्ट जो है वो इस तरीके की प्रोडक्ट देगा। हमको पता है कि यहाँ पर आपको हमेशा ही सिस प्रोडक्ट ही मिलती है। एक्चुअली इसके अंदर तो आप लोगों को सिस और ट्रांस जैसा कुछ होगा नहीं, बराबर। यहाँ पे आप लोगों का इथीन बन गया, यहाँ पर आप लोगों का इथाइन। अगर मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पर भी इथीन ही बनेगा, इसमें सीस और ट्रांस का कोई लॉजिक होता नहीं है भैया, ठीक है। चलो फिर यहाँ पर सी एच थ्री, क्योंकि हम लोगों को हाइड्रोजन ही ऐड करना है, C H double bond C H two, तो ये हो गया आप लोगों का प्रोपीन। अगेन सीस और ट्रांस का कोई लॉजिक नहीं है, C H three C H double bond C H two, तो ये हो जाएगा आपका प्रोपीन, ठीक है। चलो नेक्स्ट मेथड की बात करते हैं, which is from alkyl halides. बच्चों अल्काइल हैलाइड्स वाली जो मेथड है उस लोग, उसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये पंद्रह मिनट जाएगा इसमें, ठीक है। आज यहाँ तक रखता हूँ, बाकी का हम लोग देखेंगे नेक्स्ट टाइम। चलो ठीक है, तब तक के लिए thank you very much, keep studying.